Impact Academy के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है प्यारे बच्चों। टॉपिक हमारा Impact Academy के ऐप पर आपका स्वागत है प्यारे बच्चों, यूट्यूब चैनल के साथ साथ में, ठीक है। कई बार वही रहता है जो यूट्यूब पे क्लास होती है लगातार, तो यूट्यूब के ही बात, बात बोलते हैं, ठीक है। चलो यूट्यूब पे भी स्वागत है आपका, ऐप पर भी स्वागत है। तो हम देखते हैं जो टॉपिक अपना वो है magnet, ठीक है। सभी पर स्वागत है। Magnet कौन सा है? Magnet, magnet चुंबक। क्या है? चुंबक है, magnet है, चुंबक। चुंबक के बारे में हम जानेंगे क्या होता है। देखो magnet है वो हम देखें, यदि, यदि हम magnet की बात करें तो magnet है दो प्रकार के मुख्य रूप से पाए जाते हैं, ठीक है। दो प्रकार के किस रूप से पाए जाते हैं? जैसे यदि हम आकार के आधार पर बात करें, आकार के आधार पर बात करें उस टाइप से, और एक यदि हम बात करें स्थायी चुंबक और अस्थायी चुंबक के, तो वो अलग है, वो तो हमारे क्या है नेचर पर डिपेंड करते हैं, प्रकृति पर डिपेंड करते हैं, ठीक है। वैसे हम बात करें पहले नंबर पर आकार के आधार पर, आकार है, आकार के आधार पर हम बात करें तो, तो वो दो प्रकार के हैं। कितने प्रकार के हैं? दो प्रकार के। पहले नंबर पर हम बात करते हैं, एक तो होता है हमारा प्राकृतिक चुंबक। कौन से होते हैं? प्राकृतिक चुंबक। प्राकृतिक चुंबक, प्राकृतिक चुंबक है, इसको हम बोलते हैं नेचुरल magnet, ठीक है। नेचुरल magnet है, नेचुरल magnet ये कहाँ से प्राप्त होते हैं? प्रकृति से प्राप्त होते हैं। ये किससे प्राप्त होते हैं? ये मुख्य रूप से ये मैग्नेटाइट एसक से प्राप्त होते हैं। किससे प्राप्त होते हैं? <coughs> मैग्नेटाइट एसक से। मतलब जिसके अंदर प्रकृति के द्वारा ही दिए हुए गुण है वो हमारे क्या होते हैं? प्राकृतिक चुंबक होते हैं। मैग्नेटाइट एसक से ये प्राप्त होते हैं। मैग्नेटाइट एसक कौन सा होता है? F E three O four होता है। क्या होता है? F E three O four, ठीक है। F E three O four है, ये एक एसक है। एसक का मतलब क्या होता है? एसक का मतलब और होता है। और का मतलब क्या होता है? जिससे कोई धातु प्राप्त होती है, और है ये, और जिससे कोई धातु प्राप्त होती है, ये मैग्नेटाइट एसक से प्राप्त होते हैं, ठीक है। अब आपके मन में ये होगा <clears throat> कि आकार की बात क्या हो, हो गई, तो ये देखो इनका कोई निश्चित आकार नहीं होता, प्रकृति में पाए जाते हैं तो ये कोई इसका, इनका कोई निश्चित आकार नहीं है, इनका कोई निश्चित आकार नहीं होता, ठीक है। इसलिए हम आकार की बात कर रहे थे, इनका कोई <coughs> निश्चित आकार नहीं होता, ठीक है। प्रकृति में पाए जाएंगे तो उसी के आधार पर हम बोल देते हैं इनका कोई निश्चित आकार नहीं होता, ठीक है। फिर दूसरे नंबर पर हम बात करेंगे कृत्रिम की। किसकी बात करेंगे? कृत्रिम की। कृत्रिम चुंबक। कृत्रिम चुंबक कौन से है? आर्टिफिशियल। आर्टिफिशियल का मतलब क्या है? जो मुख्य रूप से अपने बनाए जाते हैं, कंपनी वगैरह में बनाए जाते हैं, आर्टिफिशियल शियल magnet, जो मानव के द्वारा, सीधी सी बात है, मानव के द्वारा बनाए जाते हैं, वही क्या हो गए हमारे आर्टिफिशियल हो गए। <coughs> जो मानव निर्मित है, जो मानव निर्मित, मैं लिख दे सकता हूं कि जो मानव निर्मित है वही हमारे क्या होते हैं, मानव निर्मित हैं, वही क्या होते हैं हमारे कृत्रिम चुंबक होते हैं। क्या होते हैं? कृत्रिम चुंबक। तो मानव निर्मित है, मानव है, उसको कैसे बनाता है? मानव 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 कृत्रिम विधियों से बनाता है, कृत्रिम विधियां। अब आपके मन में ये होगा कि जी कृत्रिम विधियां कौन सी है? देखो आर्टिफिशियल प्रोसेस है, वो कंपनियां, बहुत सारी कंपनियां हैं, वो क्या करती है, इलेक्ट्रिसिटी गुजार कर, आर्टिफिशियल प्रोसेस, कई कंपनियां हैं वह विद्युत धारा गुजार कर, विद्युत धारा गुजार कर कई उसमें से धातुओं में से तो भी चुंबक बनाती है। कईयों में ऐसा होता है कि उसके अंदर कुछ मैग्नेटिक इफेक्ट डालकर तो, तो भी उसके में चुंबक बनाया जाता है। वो तो अलग अलग प्रोसेस है, वो कंपनियों, कंपनियों के अंदर अलग अलग प्रक्रिया होती है, वो अपने को जानने की कोई जरूरत नहीं है। तो ये मानव निर्मित है और मानव, मानव कृत्रिम विधियों से तैयार करता है, कृत्रिम विधियों से तैयार करता है, ठीक है, कृत्रिम विधियों से तैयार करता है। तो आप ये देखो, अब इसमें क्या बात है कि जो कृत्रिम चुंबक होते हैं, जो कृत्रिम magnet होते हैं प्यारे बच्चों, ये किससे बनाए जा सकते हैं? <clears throat> यह जैसे चुम, ये मुख्य रूप से क्या है, लोहे से बनाए जा सकते हैं, इस्पात से बनाए जा सकते हैं, इन पदार्थों से ये बनाए जा सकते हैं। क्या इनका कोई निश्चित आकार होता है? हाँ, इनका कोई, इनका निश्चित आकार होता है। जैसे आपने देखा होगा घोड़े के नाल के आकार के चुंबक, है ना, और जैसे आपने देखा होगा गोल चुंबक इस टाइप से होते हैं अपने कई जगह पर, कई ऐसे रोड टाइप के स्ट्रक्चर के होते हैं, छड़ जिसको हम बोलते हैं छड़ चुंबक, मतलब छड़ चुंबक, घोड़े के नाल के चुंबक, चुंबकीय सुई है, जो चुंबकीय सुई, सुई है, तो वो भी हमारी क्या है, एक तरह से magnet है। मतलब एक तरह से आप देखोगे स्पीकर आदि के अंदर जो लगाए जाते हैं गोल गोल, तो इस तरह से इनका एक, एक निश्चित आकार होता है। तो हम कह सकते हैं इनका निश्चित आकार होता है, इनका निश्चित आकार होता है, निश्चित आकार होता है, आकार होता है, निश्चित आकार होता है, ठीक है, और इनका निश्चित आकार होता है।
इनका निश्चित आकार है, होता है। ये जैसे, जैसे निश्चित आकार की बतानी, जैसे घोड़े के नाल के आकार, घोड़े के नाल के आकार का, नाल के आकार का, छड़ चुंबक जो रोड magnet बोलते हैं, छड़ चुंबक, चुंबकीय सुई, चुंबकीय सुई, सुई बना, सुई, सुई, चुंबकीय सुई, ठीक है। और ये किसके बनाए जाते हैं? कृत्रिम चुंबक, लोहे, इस्पात आदि के बनाए जाते हैं। कृत्रिम चुंबक, लोहे, इस्पात के बनाए जाते हैं, लोहे, इस्पात आदि के बनाए जाते हैं, ठीक है। तो ये था हमारा magnet. क्या था? Magnet. आकार के आधार पर हो गया हमारा कृत्रिम चुंबक। प्राकृतिक का हो गया जो प्रकृति के द्वारा बनाए जाते हैं, निश्चित आकार नहीं होता। कृत्रिम क्या हो गया? मानव <clears throat> द्वारा निर्मित है और इस तरह से मानव की निर्मित विधियों के द्वारा, कृत्रिम विधियों के द्वारा ही तैयार किए जाते हैं। और इनका निश्चित आकार होता है, जैसे घोड़े के नाल के आकार का, छड़ चुंबक, चुंबकीय सुई, कृत्रिम चुंबक, लोहे, इस्पात आदि के बनाए जाते हैं। फिर हम देखते हैं <clears throat> स्थायी चुंबक और अस्थायी चुंबक। स्थायी चुंबक और अस्थायी चुंबक है, उनके बारे में भी हम पढ़ लेते हैं। तो या तो <clears throat> इसको हम ऐसे लिख देते हैं बस सीधा चुंबक के प्रकार। इसको तो वैसे तो मोस्टली आप क्या देखते हो, चुंबक के जो प्रकार होते हैं वो तो आकार के आधार पर थे। नॉर्मल हम देखते हैं चुंबक के प्रकार, तो वो कौन कौन से हैं। एक तो होते हैं स्थायी चुंबक। स्थायी चुंबक कौन से हैं? परमानेंट magnet, ठीक है। कौन से हैं? परमानेंट magnet, magnet, ठीक है। और एक होते हैं अस्थायी चुंबक। कौन से होते हैं? अस्थायी चुंबक। अस्थायी चुंबक, अस्थायी चुंबक है वो कौन से? टेम्परेरी magnet होते हैं। <coughs> टेम्परेरी magnet, temporary magnet. देखो थोड़ा समझ लो आप, अभी जो हम पढ़ रहे थे जो कृत्रिम है, जो चुंबक है, कृत्रिम चुंबक है तो, और एक प्राकृतिक चुंबक। प्राकृतिक का तो इनके साथ में कोई रिलेशन नहीं है, लेकिन कृत्रिम चुंबक है जो कृत्रिम चुंबक है वो कहीं ना कहीं हमारे किसके <clears throat> तरह व्यवहार करेंगे, वो एक तरह से हम देखेंगे कुछ हमारे क्या होते हैं, लोहे आदि से अस्थायी चुंबक भी तैयार किए जा सकते हैं। और जो स्थायी चुंबक है वो अपने अंदर पूरे के पूरे गुण रख ले, चुंबक के पूरे के पूरे गुण रख ले और वह आसानी से न जाए। वैसे तो गुण जा सकते हैं लेकिन वो आसानी से न जाए तो वो क्या हो गया, स्थायी चुंबक हो गया, ठीक है। लेकिन मुख्य रूप से <clears throat> जो स्थायी चुंबक होते हैं मुख्य रूप से किसके बने होते हैं, ये फेरो चुंबकीय पदार्थों के बने होते हैं। किसके होते हैं, ये फेरो चुंबकीय पदार्थों के बने होते हैं, फेरो चुंबकीय पदार्थों के। अब आपके मन में होगा कि मास्टर ये फेरो चुंबकीय पदार्थ कौन से हैं। वैसे तो हम आगे भी पढ़ेंगे कि पैरामैग्नेटिक होते हैं, डायमैग्नेटिक होते हैं, फेरोमैग्नेटिक होते हैं, लेकिन आप एक बार यहां पर ये जानो कि फेरो चुंबकीय पदार्थ का बस उदाहरण जान लेना। फेरो चुंबकीय पदार्थों के बने होते हैं, पदार्थों के बने होते हैं। जैसे हम बात करते हैं, बात करें प्यारे बच्चों तो <clears throat> वो है जैसे एल्निको, एल्निको है उसके बने होते हैं स्थायी चुंबक। किसके बने होते हैं, एल्निको के। एल्निको मीन्स क्या है, एल्युमिनियम निकिल कोबाल्ट, एल निको ऐसे। तो इसमें कौन कौन से हो गए, एल्युमिनियम हो गया, एल्युमिनियम मिला दें, कुछ मात्रा में निकिल मिला दें, कुछ मात्रा में क्या मिला दें, निकिल मिला दें, और कुछ मात्रा में कोबाल्ट मिला दें, कुछ मात्रा में क्या मिला दें, कोबाल्ट मिला दें। तो इस तरह से हमारा क्या बन जाएंगे, एल्निको बन जाएंगे। और एल्निको से ही क्या बनाए जाते हैं, हमारे स्थायी चुंबक बनाए जाते हैं। फिर आपके मन में ये होगा क्या एल्निको के अलावा भी कोई चुंबक बनाए जा, जा सकते हैं, क्या और भी फेरो चुंबकीय के कोई उदाहरण नहीं है? हाँ है, फेरोमैग्नेटिक के बहुत सारे उदाहरण, जैसे लोहा हो गया, कोबाल्ट हो गया, निकिल हो गया। तो <clears throat> लोहा, कोबाल्ट, निकिल, इनमें भी कोबाल्ट, निकिल, इनमें भी चुंबक के, चुंबक को या हम कहें चुंबक के गुण ये बहुत ही ज्यादा रखते हैं। चुंबक के गुण सबसे ज्यादा किसमें, लोहा, कोबाल्ट और निकल, तीनों के अंदर है। मतलब इनके अंदर, इनके अंदर मजबूत आकर्षण शक्ति होती है, मजबूत आकर्षण शक्ति है। ये भी बात आपको ध्यान रखनी, मजबूत आकर्षण शक्ति है, ठीक है, मजबूत आकर्षण शक्ति है, स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन पावर है, स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन पावर, मजबूत आकर्षण शक्ति किसकी, लोहा, कोबाल्ट और निकिल की। किसकी, लोहा, कोबाल्ट और निकिल। फिर उसके बाद में अस्थायी चुंबक, कौन से हैं, अस्थायी चुंबक, टेम्परेरी magnet. टेम्परेरी magnet कौन से होते हैं, अस्थायी चुंबक कौन से होते हैं? अस्थायी चुंबक वो होते हैं जो कुछ समय के लिए चुंबक बनाए जा सकते हैं। जैसे किसी पदार्थ में से विद्युत धारा गुजार दें, किसी पदार्थ में विद्युत धारा गुजार कर फिर उसके चुंबक बनाए जाते हैं। जैसे आप देखोगे जो विद्युत घंटी होती है अपने घरों में, विद्युत घंटी, उसमें आप बटन दबाओगे तो उसके बाद में एकदम <clears throat> वो इस तरह से ऐसे बना होता है, उसमें ऐसे बना देता हूँ यहाँ पर थोड़ा सा, जैसे ये अपना <clears throat> लोहे की छड़ है, ये लोहे की छड़ है, और मानो या इसमें करंट प्रवाहित कर दें इसके अंदर, ठीक है, और या इसके अंदर करंट प्रवाहित कर दें, ठीक है, इसके नज़दीक है वो, और यह चुंबक में कन्वर्ट हो गया और वो तुरंत लोहे की तरफ अट्रैक्ट हो जाएगा, ठीक है, विद्युत धारा गुजर जाती है। या इसको इसके अंदर कोई लोहे की छड़ है, कोई घंटी टाइप से है, ठीक है, तो इसके अंदर विद्युत धारा गुजार दी और ये चुंबक बन गया और लोहे की छड़ को अपनी तरफ आकर्षित कर दिया और उसके अंदर बेल बजना शुरू हो गई। तो इस तरह से ये विद्युत धारा गुजार कर बनाए जाते हैं। क्या? ये विद्युत धारा गुजार कर बनाए जाते हैं, ये विद्युत धारा गुजार कर, गुजार कर बनाए जाते हैं, गुजार कर, गुजार कर बनाए जाते हैं, ठीक है। विद्युत धारा गुजारेंगे तो बनेंगे, गुजार कर बनाए जाते हैं, बनाए जाते हैं, ठीक है, विद्युत धारा गुजार कर बनाए जाते हैं, ये बात आपको ध्यान रखना, ठीक है। इन्हें विद्युत चुंबक भी कहते हैं। क्या बोलते हैं इन्हें? विद्युत चुंबक भी कह सकते हैं, इन्हें विद्युत चुंबक भी कह सकते हैं, ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखनी है, इन्हें विद्युत चुंबक भी कह सकते हैं, कह सकते हैं, ठीक है। तो किस में होते हैं? एग्जाम्पल विद्युत घंटी में। एग्जाम्पल क्या है? विद्युत घंटी में। एग्जाम्पल विद्युत घंटी में। विद्युत घंटी में क्या है? विद्युत घंटी में अस्थायी चुंबक होते हैं। क्या होते हैं? अस्थायी चुंबक। नरम लोहे से बनाए जाते हैं, नरम लोहे से बनाए जाते हैं, नरम लोहे से बनाए जाएंगे, ठीक है। विद्युत धारा गुजार देंगे नरम लोहे पर तो चुंबक बन जाएगा। तो इस तरह से अस्थायी चुंबक पूछा जाए, कई बार पेपर में पूछा जाता है कि अस्थायी चुंबक किसके बनाए जाते हैं, तो वह नरम लोहे के बनाए जाते हैं। किसके बनाए जाते हैं? नरम लोहे के। ये बात आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। एक बार लिख दो जल्दी, फिर हम आगे बढ़ेंगे, जल्दी लिखो।
लिख दिया होगा। अब आगे देखेंगे हम, अब आगे देखेंगे, गुजार कर बनाए जाते हैं। ये हो गया हमारा। अब देखो हम <clears throat> चुंबक के ध्रुवों की बात कर लेते हैं, चुंबक के ध्रुवों की बात कर लेते हैं। देखो ये हमारा कोई चुंबक है, इसमें क्या है, एन और एस दो पोल है। क्या है, एन और एस। ये तो है उत्तरी ध्रुव और ये क्या है, दक्षिणी ध्रुव, <clears throat> दक्षिणी ध्रुव, ठीक है, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव। तो कई बार ये पूछा जाता है कि चुंबकत्व अधिकतम किसमें होता है, कहाँ होता है चुंबकत्व? चुंबकत्व मैग्नेटिज्म, मैग्नेटिज्म है वो सबसे ज्यादा कहाँ होता है, तो किनारों पर होता है। क्या होता है, किनारों पर। चुंबकत्व अधिकतम है यहाँ पर। चुंबक में चुंबकत्व अधिकतम कहाँ है, किनारों पर है। चुंबकत्व में चुंबकत्व अधिकतम कहाँ है, किनारों में। ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। चुंबक में चुंबकत्व शून्य कहाँ है, शून्य, शून्य कहाँ है, केंद्र बिंदु पर, केंद्र बिंदु पर चुंबकत्व शून्य, चुंबकत्व शून्य। ये लिखने की कोई जरूरत नहीं, मतलब आपको ध्यान में आ गया, यहीं पर आप इसके साथ में लिख दोगे। ठीक है, मतलब चुंबक है, एक होता है उत्तरी ध्रुव और एक होता है दक्षिणी ध्रुव, और इसमें एक केंद्र बिंदु होता है, और केंद्र बिंदु में चुंबकत्व क्या होता है, <clears throat> चुंबकत्व शून्य होता है। ठीक है, चुंबक में दो पोल होते हैं, एकल ध्रुव का चुंबक में कोई काम नहीं है। ठीक है, चुंबक में क्या होता है, ये बात आपको ध्यान रखनी है ध्यान से। चुंबक में, चुंबक में, चुंबक में दो ध्रुव होते हैं, ध्रुव होते हैं, होते हैं। कोई भी चुंबक, कोई भी चुंबक एकल ध्रुव, एकल ध्रुव मतलब मोनोपोल, क्या बोलते हैं हम, मोनोपोल मतलब एकल पोल। कोई भी चुंब एकल ध्रुव का चुंबक अस्तित्व में नहीं है, चुंबक अस्तित्व में नहीं है। कभी आप ये सोचो कोई ऐसा चुंबक होगा जो एकल ध्रुव का होगा, अस्तित्व में नहीं है। ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखना। चुंबक में दो ध्रुव होते हैं, कोई भी एकल ध्रुव का चुंबक अस्तित्व में नहीं है, अस्तित्व में नहीं है। ये बात आपको ध्यान रखनी है, ये बात ध्यान रखनी है। फिर उसके बाद हम बात करेंगे आगे। ये हो गया उत्तरी ध्रुव, दक्षिण ध्रुव, केंद्र बिंदु हो गया, चुंबक तो हो गया शून्य शून्य। चुंबक में दो ध्रुव होते हैं, कोई भी एकल ध्रुव का चुंबक अस्तित्व में नहीं है। अब चुंबक के काटे जाने पर, अगला है हमारा चुंबक के काटे जाने पर क्या होगा, <clears throat> काटे जाने पर क्या होगा, काटे जाने पर। देखो एक चुंबक है अपना, यहाँ पर एक चुंबक है, उसको आप काट दें, उसको काट दें तो क्या हुआ, तो यह एन है, यहाँ पर एस था मानो, यहाँ पर क्या बन जाएगा फिर, यहाँ पर बन जाएगा हमारा एस और यहाँ पर बन जाएगा एन और यहाँ पर क्या बन जाएगा एस और यहाँ पर क्या बन जाएगा एन। तो <clears throat> चुंबक के काटे जाने पर मैं लिख सकता हूँ, चुंबक के काटे जाने पर, के काटे जाने पर, काटे जाने पर, जाने पर दो नए ध्रुव बनेंगे, जो दो नए ध्रुव बनेंगे, बनेंगे, ठीक है। फिर काट दोगे तो नए ध्रुव बन जाएंगे। चुंबक के काटे जाने पर दो नए ध्रुव बनेंगे, इसलिए चुंबक के ध्रुवों को, इसलिए चुंबक के ध्रुवों को, चुंबक के ध्रुवों को, ध्रुवों को कभी समाप्त नहीं किया जा सकता, कभी समाप्त नहीं किया जा सकता, समाप्त नहीं किया जा सकता। चुंबक के ध्रुवों को कभी समाप्त नहीं किया जा सकता, लेकिन, लेकिन चुंबकत्व को समाप्त कर सकते हैं, चुंबकत्व को समाप्त कर सकते हैं, चुंबकत्व मैग्नेटिज्म को। मैग्नेटिज्म क्या है? चुंबक के आकर्षण करने की शक्ति। ब्रैकेट में ही लिख दूं मैं, चुंबक के attraction power of the magnet, चुंबक के आकर्षण करने की शक्ति समाप्त की जा सकती है, आकर्षण करने की शक्ति ब्रैकेट में लिख दिया, ब्रैकेट बंद कर देते हैं। मतलब मैग्नेटिज्म क्या है, चुंबकत्व क्या है, चुंबक के आकर्षण करने की शक्ति, लेकिन चुंबकत्व को समाप्त किया जा सकता है, चुंबकत्व को समाप्त किया जा सकता है, समाप्त किया जा सकता है। देखो दोबारा देख लो, जो चुंबक है उसमें दो पोल है, नॉर्थ पोल और साउथ पोल। नॉर्थ पोल है हम देखते हैं यहाँ पर, साउथ पोल है यहाँ पर। तो यहाँ पर हमारा क्या रहता है, अधिकतम मैग्नेटिज्म रहता है। मैग्नेटिज्म मतलब चुंबकत्व, चुंबकत्व क्या है, चुंबक के आकर्षण करने की शक्ति क्या होती है, चुंबकत्व कहलाती है। तो यहाँ पर क्या है, केंद्र बिंदु, यहाँ पर क्या है, केंद्र बिंदु। केंद्र बिंदु पर <clears throat> चुंबकत्व कितना होता है, शून्य। चुंबक में दो ध्रुव होते हैं, कोई भी एकल ध्रुव का चुंबक अस्तित्व में नहीं होता। ये नहीं है भाई अकेला नॉर्थ पोल ले ये बैठा है, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। फिर उसके बाद में चुंबक के काटे जाने पर दो नए ध्रुव बनेंगे, तो इसलिए चुंबक के ध्रुव कभी समाप्त नहीं किया जा सकता, लेकिन चुंबकत्व के आकर्षण करने की शक्ति को समाप्त किया जा सकता है। वो आगे देखें हम कैसे समाप्त किया जा सकता है। पहले आप इसको अच्छी तरह से लिख लो, फिर हम आगे चलेंगे जल्दी। <coughs> लिख दिया होगा आपने। फिर हम आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। देखो अब <clears throat> जो चुंबक है, जो चुंबक है उसमें ये इस तरह का चुंबक है हमारा, इस तरह का चुंबक है, एन है एस है, ठीक है। और हम मानो मैं ये कह दूं, यहां पर ऐसे ही लिख देता हूं मैं, यदि दो समान ध्रुवों वाले चुंबक है, क्या है, समान ध्रुवों वाले चुंबक है, समान ध्रुव, क्या है, सेम पोल हो, जिसमें सेम पोल हो, तब क्या होगा, जब समान ध्रुव वाले चुंबक एक दूसरे के, समान ध्रुव एक दूसरे के सामने आ जाए, जैसे एन है एस है और एस है और एन है, ठीक है, और यहाँ पर ऐसे आ जाए, या मतलब एन आ जाए यहाँ पर एस आ जाए, तो एन आ जाए यहाँ पर और यहाँ पर एस आ जाए, तो क्या प्रभाव पड़ेगा, समान ध्रुव आ जाए तो एक दूसरे से क्या होंगे, दूर जाएंगे, वहां पर क्या होगा, प्रतिकर्षण होगा। ये बात आपको ध्यान रखनी है। समान ध्रुव, एक समान ध्रुव वाले, वाले चुंबकों पर क्या प्रभाव पड़ता है, वो क्या करते हैं, प्रतिकर्षण करते हैं। समान ध्रुव वाले चुंबक क्या करते हैं, प्रतिकर्षण करते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद में <clears throat> विपरीत ध्रुव, विपरीत ध्रुव अपोजिट पोल है, विपरीत ध्रुव है, अपोजिट पोल, अपोजिट पोल वाले चुंबक जो होते हैं, अपोजिट पोल वाले चुंबक है, उनमें क्या होता है, आकर्षण की शक्ति होती है। उसमें क्या होता है, आकर्षण करने की शक्ति होती है, आकर्षण करने की शक्ति, मतलब हम सीधा यही लिख देते हैं आकर्षण होता है उनमें, क्या होता है, आकर्षण, अट्रैक्शन होता है उनमें, क्या होता है, अट्रैक्शन, ठीक है। तो उसमें जैसे ऐसे हो, एन हो गया यहाँ पर, और यहाँ पर क्या हो गया, एस हो गया, और यहाँ पर हमारा एस हो गया, और यहाँ पर क्या हो गया, एन हो गया। तो ये एक दूसरे से क्या होंगे, अट्रैक्ट होंगे, एक दूसरे से क्या होंगे, अट्रैक्ट होंगे, ठीक है। ये बात आपको ध्यान रखनी है प्यारे बच्चों। अब आप आगे देखोगे, आगे मैंने बताया था चुंबक के चुंबकत्व को समाप्त कर सकते हैं। तो <clears throat> चुंबक के चुंबकत्व को समाप्त करने के लिए, चुंबक के चुंबकत्व को समाप्त करने के लिए क्वेश्चन है हमारा, चुंबक के चुंबकत्व को समाप्त करने के लिए क्या करना पड़ेगा, करने के लिए यदि चुंबक का चुंबकत्व समाप्त करना है तो चुंबक के चुंबकत्व को समाप्त करने के लिए क्या होता है? यदि चुंबक को पीटा जाए, समाप्त करने के लिए यदि चुंबक को पीटा जाए, चुंबक को खूब पीटा जाए, चुंबक को पीटा जाए, पीटा जाए, ठीक है, चुंबक को गर्म किया जाए, चुंबक को गर्म किया जाए, चुंबक को गर्म किया जाए। मैं दो चीजें हैं सबसे मेन रहती है, यदि चुंबक का चुंबकत्व समाप्त करना है ना, दो चीजें रह-, यदि आप चुंबक को पीट दोगे, अच्छी तरह से पीट दोगे तो उसका आकर्षण करने की शक्ति समाप्त हो जाएगी। दूसरे नंबर पर चुंबक को गर्म किया, किया जाए, चुंबक को गर्म कर दो तो आकर्षण करने की शक्ति <clears throat> दो मेन पॉइंट होते हैं। वैसे कि ये भी हो सकता है, यदि चुंबक को, यदि चुंबक को लंबे समय तक, यदि चुंबक को लंबे समय तक, लंबे समय तक बाहर छोड़ दे, लंबे समय तक, लंबे समय तक बाहर छोड़ दे। बाहर का मतलब क्या है? बाहर है धूप में, वर्षा में बाहर छोड़ दे तो भी उसका चुंबक तो जा सकता है, छोड़ दे तो भी उसका चुंबक तो जा सकता है। तो <clears throat> इस रूप से जैसे मानव की मृत्यु हो सकती है, मानव को पीटा जाए, मानव को गर्म किया जाए, मानव को लंबे समय तक बाहर छोड़ दे सर्दियों में, तो उस तरह से मानव की मृत्यु हो सकती है। इसी तरह से चुंबक के चुंबक तो भी समाप्त किया जा सकता है, चुंबक का चुंबक तो भी समाप्त किया जा सकता है। ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। ठीक है, फिर उसके बाद में हम आगे चलेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट था ये हमारा। अब देखो <clears throat> ये लिख दिया होगा आपने, अब आगे देखेंगे। <clears throat> हमने जाना कि चुंबक में दो पोल होते हैं, नॉर्थ पोल, साउथ पोल। फिर उसके बारे में बाद में हमने चुंबकत्व के बारे में जाना। उसके बाद में हमने, <clears throat> उससे पहले हमने ये भी जाना कि स्थायी चुंबक होते हैं और अस्थायी चुंबक होते हैं। फिर हमने ये भी जाना था उसी समय पर प्राकृतिक चुंबक होते हैं और हमारे क्या होते हैं, कृत्रिम चुंबक होते हैं। अब हम बात करेंगे चुंबकीय क्षेत्र की, मैग्नेटिक एरिया की। किसकी बात करेंगे? मैग्नेटिक एरिया, चुंबकीय क्षेत्र क्या है, चुंबकीय क्षेत्र, इसके बारे में हमने बात करनी। मैग्नेटिक एरिया क्या है? यदि सीधे शब्दों में मैं बात करूं, सीधे शब्दों में बात करूं, चुंबक का वह क्षेत्र, चुंबक का वह क्षेत्र जहां तक चुंबकत्व है, सीधी सी बात है, चुंबक का वह क्षेत्र, चुंबक का वह क्षेत्र का वह क्षेत्र क्षेत्र जहां तक चुंबकत्व है, जहां तक चुंबकत्व है, चुंबकत्व है मतलब मैग्नेटिज्म है, मैग्नेटिज्म है तो इसका मतलब है वो आकर्षण करने की शक्ति है। तो कैसे पता चलेगा भाई उसमें आकर्षण करने की शक्ति है? तो वो क्या है, क्या करेगा, मानो ये चुंबक है अपना, ये चुंबक है, एन और एस है, तो इसका मैग्नेटिज्म है वो इस रूप से, इस रूप से मानो यहां तक है, यहां तक फैला हुआ है। तो ये क्या कर लेगा, लोहे के कणों को आकर्षित कर लेगा, लोहे के कणों को आकर्षित कर लेगा, कणों को आकर्षित कर लेगा, ठीक है, ऐसा कर लेगा, आकर्षित करेगा, अच्छी बात है, ऐसा करेगा तो। तो लेकिन और क्या किया जा सकता है लोहे के कण के अलावा, और टेक्निकल पॉइंट क्या है? जब भी कंपास, आपने कंपास देखा हुआ, जब भी कंपास उसके पास में लेकर जाते हैं, कंपास को उसके पास में ले जाएं तो सुई में कंपन करना शुरू कर दे, तो वही क्षेत्र क्या होता है, उसी से पता चला चल सकता है कि उसमें क्या आ गया, चुंबक तो आ गया। तो हम कह सकते हैं चुंबक का आसपास का, इसको टेक्निकल रूप से एक, एक अर्थात दूसरे शब्दों में ऐसे लिख दूं मैं, दूसरे शब्दों में, दूसरे शब्दों में, दूसरे शब्दों में क्या कहूं, दूसरे शब्दों में चुंबक के आसपास का वह क्षेत्र, चुंबक के आसपास का वह क्षेत्र, चुंबक के आसपास का वह क्षेत्र, चुंबक के आसपास का वह क्षेत्र जहां, चुंबक के आसपास का वह क्षेत्र जहां कंपन जो सॉरी कंपास, कंपास को, कंपास को ले जाने पर, कंपास को ले जाने पर उन कंपास की सुइयों में, कंपास में सुई होती है ना जो पोल बताते, कंपास की सुइयों में कंपन शुरू हो जाए, कंपन शुरू हो जाए, हो जाए, वह, वह चुंबक का चुंबकीय क्षेत्र है, वह चुंबक का चुंबकीय क्षेत्र है। और चुंबक का क्या है, चुंबकीय क्षेत्र है। ये बात आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। वो चुंबक का क्या है, चुंबकीय क्षेत्र है, ठीक है।
ठीक है, मानो आपके एग्जाम में ऐसे पूछ ले, इस तरह से भी पूछा जा सकता है। एक चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की इकाई पूछा जाता है कई बार पेपर में, टेस्ला होती है, ठीक है। चुंबकीय, चुंबकीय क्षेत्र की, की तीव्रता की इकाई, इकाई क्षेत्र की बात आती है। वैसे तो शुरू में इसको वेबर अपॉन में मीटर स्क्वायर बोलते हैं, वेबर अपॉन में मीटर स्क्वायर, ठीक है। हिंदी में लिख लो बेशक मीटर स्क्वायर, आप ये कहोगे मास्टर एक हिंदी में लिख दिया एक इंग्लिश में, तब मीटर स्क्वायर, ठीक है। वेबर अपॉन में क्या हो गया, मीटर स्क्वायर हो गया, ठीक है। लेकिन इसको हम क्या बोलते हैं दोनों को, वेबर अपॉन मीटर स्क्वायर क्या होता है, टेस्ला होता है। क्या होता है, टेस्ला। टेस्ला को किससे नोट करते हैं, टी से, ठीक है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। टेस्ला को किससे नोट करते हैं, टी से नोट करते हैं। किससे नोट करते हैं, टी से, ठीक है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो चुंबकीय क्षेत्रता, क्षेत्र की तीव्रता की इकाई पूछी जाए तो हमारी कौन सी है, वेब, वेबर अपॉन में मीटर स्क्वायर। कई बार ये भी होता है <clears throat> ये भी होता है कि चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक क्या है, ये पूछ ले, चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक वो वेबर है, ठीक है। मैग्नेटिक फ्लक्स का वो वेबर होता है। चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक पूछ ले, चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक, मैग्नेटिक फ्लक्स का, फ्लक्स का मात्रक, मात्रक का मतलब क्या है, यूनिट, इकाई, ठीक है। मात्रक यूनिट है, इकाई, एक ही बात है, ठीक है। तो वो कौन है, वेबर है। क्या है, वेबर है। ये बात आपको ध्यान रखनी, ठीक है। ये क्या था हमारा, चुंबकीय क्षेत्र था। क्या था, चुंबकीय क्षेत्र। चुंबक का वह क्षेत्र जहां तक चुंबकत्व है, ठीक है। इसको लिख दो अच्छी तरह से, फिर हम आगे चलेंगे। लिख दिया होगा आपने, जल्दी, फिर हम आगे देख, देखेंगे।
ठीक है, फिर अगला देखेंगे हम, अगला क्या है। ये तो था हमारा चुंबकीय क्षेत्र, क्या था? चुंबकीय क्षेत्र। देखो अब हम बात करेंगे जो आगे जो चुंबकीय क्षेत्र है, वैसे तो मैंने आपको बताया, तो थोड़ा सा इसमें और एक डायग्राम सा बना देता हूं जिससे थोड़ा सा और आपके दिमाग में एक पिक्चर सी बन जाए। तो ये जो चुंबक है अपना, ये क्या है? चुंबक अपना, एन और क्या है इसमें एस है, एन और एस, ठीक है। तो इसमें <clears throat> हमेशा ये इस रूप से मानो आपकी मैग्नेटिक लाइन ये गुजर रही है, ठीक है, इस रूप से मैग्नेटिक लाइन गुजर रही है। तो यहां पर इस रूप से मैग्नेटिक लाइन है वो गुजरी, ठीक है, इस रूप से मैग्नेटिक लाइन गुजरी है, ठीक है। तो इस रूप से आप ऐसे आई, फिर उसके बाद में वो इस रूप से जाएगी, क्या है, इस रूप से जाएगी। ये बात आपको ध्यान रखनी है। वो फिर वो इस रूप से जाएगी, ऐसे जाके फिर वो क्या होगी, ऐसे आके फिर इस और जाएगी, तो ये इस रूप से जाएगी, ठीक है। फिर इसी तरह से फिर मैं एक और बना देता हूँ, इस रूप से आएगी, तो एक तरह से ये सर्कल बना लेती है, <clears throat> एक तरह से एक सर्कल सा बना लेती है, फिर वो इस तरह से जाएगी तो ये फिर इस रूप से आएगी, ठीक है। मतलब मैग्नेटिक लाइन है वो एक तरह से अपना पाथ बना लेती है, इस रूप से पाथ बना लेती है, ठीक है। तो ये जो क्षेत्र होगा इसका क्या होता है, चुंबकीय क्षेत्र होता है। क्या होता है, चुंबकीय क्षेत्र। यदि हम बात करें <clears throat> जो धारावाही चालक होते हैं, धारावाही चालक जिसमें आसानी से करंट गुजरता है, धारावाही चा, चालक वो बहुत ही बेहतर तरीके से, धारावाही चालक मतलब जो कंडक्टर है, ठीक है, कंडक्टर है, वो बहुत ही अच्छी तरीके से चुंबकीय क्षेत्र को उत्पन्न करते हैं। तो मैं लिख सकता हूं कि धारावाही चालक है वह चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करते हैं, चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करते हैं। अब अगली बात क्या है इसमें, अगला पॉइंट जो है, जो हमारी <clears throat> पृथ्वी होती है, जो हमारी पृथ्वी है, कई बार आपने ध्यान किया हो, कहा जाता है कि चुंबक पृथ्वी में भी चुंबक है, ऐसे बोला जाता है। तो देखो ये हमारी पृथ्वी है, क्या इसमें चुंबक है?
पृथ्वी है जो अर्थ है, क्या उसमें चुंबक होता है? उसमें क्या चुंबक होता है? तो हम देखेंगे किस तरह से हमारा नमन कोण आदि निकालते हैं। एक नमन कोण का क्वेश्चन आता है। ये मानो हमारी अपनी पृथ्वी है, उसके अंदर जो प्राकृतिक magnet है जो हम शो करते हैं वो इस रूप से शो करते हैं। ये उसका क्या है? प्राकृतिक magnet है। क्या है? प्राकृतिक magnet है। पृथ्वी का जो प्राकृतिक magnet है वो इस रूप से हम शो करते हैं, ठीक है। तो <clears throat> इसको बोलेंगे पृथ्वी का जो आंतरिक चुंबक है। पृथ्वी का क्या है? आंतरिक चुंबक है। इस रूप से आप शो करते हैं। अब हम बात करें पृथ्वी के घूर्ण, घूर्णन की, घूर्णन अक्ष की, तो पृथ्वी का घूर्णन अक्ष है वो इस रूप से, इस रूप से ऐसे जाता है। क्या है? इस रूप से हमारा क्या है? अक्ष, घूर्णन अक्ष होता है पृथ्वी का, ठीक है। पृथ्वी का घूर्णन अक्ष, यहां पर भी घूर्णन अक्ष है, यहां पर भी हमारा क्या है, एक तरह से हम क्या मान लेते हैं? पोल मान लेते हैं। क्या मान लेते हैं? पोल, पोल। और इसी को हम क्या बोलते हैं? भौगोलिक ध्रुव बोलते हैं। क्या बोलते हैं? भौगोलिक ध्रुव, भौगोलिक उत्तरी ध्रुव। ये हो गया हमारा भौगोलिक उत्तरी ध्रुव, ये हो गया हमारा नॉर्थ पोल और ये हो गया साउथ। ये भौगोलिक दक्षिणी ध्रुव हो गए। ये क्या हो गया? भौगोलिक दक्षिणी ध्रुव हो गया, ठीक है। ये हमारी पृथ्वी का आंतरिक चुंबक हो गया। तो कई बार तो इनके बीच का कोण है वो पूछ लेते हैं, भाई इसका बीच का कोण कितना बनता है? 11.5 डिग्री बनता है। कई बार ये भी पूछा जाता है कि नमन कोण है, जो एंगल ऑफ डीप क्या होता है, ठीक है, एंगल ऑफ डीप कितना बनता है वो आपको जानना बहुत ही जरूरी है। जो एंगल ऑफ डीप का क्वेश्चन पूछा जाता है, मैं यहाँ पर एंगल ऑफ डीप के बारे में लिख देता हूँ। सबसे ज्यादा जो पेपरों में पूछा जाता है एंगल ऑफ डीप का पूछा जाता है, एंगल ऑफ डीप, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं? नमन कोण, नमन कोण आएगा, नमक कोण हो गया, नमन कोण।
Angle of dip, angle of dip क्या है? एंगल ऑफ डीप होता है किसी स्थान पर, मतलब कोई स्थान है अपना पृथ्वी का, मान लो ये अपनी क्या होती है, ये हमारी क्या होती है, विषुवत रेखा, ठीक है। ये क्या होता है, उसका ध्रुव बोलते हैं पे, ध्रुव मतलब किसी स्थान से, किसी स्थान पर पृथ्वी का संपूर्ण चुंबकीय क्षेत्र और हॉरिजॉन्टल तल के साथ जितना कोण बनाता है, जो हॉरिजॉन्टल तल है उसके कोण के साथ में कितना कोण बनाता है, मतलब किसी स्थान का पृथ्वी का संपूर्ण चुंबकीय क्षेत्र हॉरिजॉन्टल तल है, क्षितिज तल, तल है जो, उससे जितना कोण बनाएगा उस स्थान का नमन कोण बोलते हैं, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि किसी स्थान से, किसी स्थान से, किसी स्थान से, स्थान पर पृथ्वी का, पृथ्वी का संपूर्ण, पृथ्वी का संपूर्ण, पृथ्वी का संपूर्ण चुंबकीय क्षेत्र क्षितिज तल, क्षितिज क्या होता है, हॉरिजॉन्टल तल पर जितना कोण बनाता है, जितना कोण बनाता है, भाई जितना कोण बनाएगा, भाई ये अपना हॉरिजॉन्टल है, हॉरिजॉन्टल क्या होता है, समांतर, ठीक है, उससे कोई वस्तु है वो कितना कोण बनाती है, तो वही हमारा क्या है, नमन कोण है, कोण बनाता है। समांतर ऐसे होता है ना, समांतर, ठीक है, वर्टिकल ऐसे होता है, ये सभी को ज्ञात होगा, ठीक है। जितना कोण बनाता है उसे, उसे नमन कोण कहते हैं, उसे नमन कोण कहते हैं। पेपर में पूछा जाता है कि ध्रुवों पर नमन कोण कितना होता है, ध्रुवों पर ये पूछा जाता है। ध्रुवों पर अपना क्या होता है, नब्बे डिग्री, ध्रुवों पर क्या होता है, नब्बे डिग्री। और ये पूछ ले विषुवत रेखा पर, विषुवत रेखा पर क्या होता है, जीरो डिग्री। ये बात भी आपको ध्यान रखनी है। पृथ्वी पर, पृथ्वी के ध्रुवों पर नमन कोण, पृथ्वी के ध्रुवों पर नमन कोण, डीप ऑफ एंगल, ध्रुवों पर नमन कोण कितना है, नब्बे डिग्री। और पृथ्वी के, पृथ्वी के विषुवत रेखा पर, विषुवत रेखा पर, विषुवत रेखा कौन सी है, इक्वेटर, इक्वेटर है भूमध्य रेखा जिसको बोलते हैं, वहां पर क्या है, जीरो डिग्री, वहां पर क्या है, जीरो डिग्री। और यहां पर ये पूछ ले ये, ये कौन, ये हमारे क्या है, भौगोलिक ध्रुव और अपना <clears throat> जो पृथ्वी का जो आंतरिक चुंबक है उनके बीच में कोण कितना होता है, ग्यारह पॉइंट पांच डिग्री। कितना होता है, ग्यारह पॉइंट पांच डिग्री। ये भी आपको ध्यान रखना है बच्चों।
इस तरह से ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हमारे जो जो थे हमारे एक साथ में, जहां से क्वेश्चन सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं वो मैंने सारे सभी को एक साथ में कर दिया। यहाँ से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो एक बार इसको रिवाइज कर लेते हैं, ठीक है। आज हम इतना ही पढ़ेंगे, एक बार रिवाइज कर लेते हैं। पहले नंबर पर हमने क्या पढ़ा, प्राकृतिक चुंबक पढ़ा, और मैग्नेटाइट एसक से ये प्राप्त होते हैं, ये आपको ध्यान करना है जो प्राकृतिक चुंबक है। मैग्नेटाइट एसक, एसक होता है। और कृत्रिम चुंबक कौन से है जो मानव निर्मित है और मानव की कृत्रिम विधियों से तैयार किए जाते हैं, जैसे छड़ चुंबक हो गया, घोड़े के नाल के आकार के चुंबक हो गए, ठीक है, इतना ही देखना है इसमें। फिर स्थायी चुंबक और अस्थायी चुंबक, ये भी क्वेश्चन बहुत बार पेपरों में पूछा जाता है। ये फेरो चुंबकीय पदार्थों के बने होते हैं, जैसे एल्निको, एल्यूमिनियम निकिल और कोबाल्ट, एल्यूमिनियम निकिल और कोबाल्ट, ठीक है, एल्यूमिनियम निकिल और कोबाल्ट, ये बात आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। फिर अस्थायी चुंबक है, ये विद्युत विद्युत गुजार कर बनाए जाते हैं, तो इन्हें विद्युत चुंबक भी कह सकते हैं। नरम लोहे से बनाए जाते हैं, ठीक है, नरम लोहे से बनाए जाएंगे। फिर उसके बाद में आप देखो क्या है, <clears throat> चुंबक के ध्रुव, चुंबक के ध्रुवों में, तो चुंबक के ध्रुवों में उत्तरी ध्रुव होते हैं और दक्षिण ध्रुव होते हैं। चुंबक में ध्रुवों की बात करें तो दो ध्रुव हैं, चुंबक के ध्रुवों की बात करें तो दो ध्रुव हैं, ठीक है, तो नॉर्थ पोल और साउथ पोल, ठीक है, तो नॉर्थ पोल है और साउथ पोल है। तो नॉर्थ पोल है हमारा क्या है, यहाँ पर चुंबकत्व अधिकतम होता है, यहाँ पर भी चुंबकत्व अधिकतम होता है, और चुंबकत्व शून्य कहाँ होता है, केंद्र बिंदु पर। चुंबक में दो ध्रुव होते हैं, कोई भी एकल ध्रुव का चुंबक अस्तित्व में नहीं होता। चुंबक के काटे जाने पर मैंने बता दिया था कि उसके ध्रुव है नए बनते रहेंगे, लेकिन चुंबक तो कभी समाप्त नहीं कर सकते। लेकिन फिर आगे बताया था मैंने चुंबकत्व को कैसे समाप्त कर सकते हैं, पीटा जाए, गर्म किया जाए और खुले में छोड़ दिया जाए। और समान ध्रुव और विपरीत ध्रुव पर क्या होता है, विपरीत ध्रुव में आकर्षण होगा और समान ध्रुव में क्या होगा, रिपल्सन होगा। फिर उसके बाद में आप देखोगे चुंबकीय क्षेत्र, मैग्नेटिक एरिया, चुंबक का वह क्षेत्र जहां तक चुंबकत्व है वही क्या हमारा चुंबक चुंबकीय क्षेत्र है। दूसरे शब्दों में मैंने बताया, और चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की इकाई और चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक भी पेपर में पूछा जाता है। फिर लास्ट में मैंने बताया कि किस तरह से हमारा चुंबक का चुंबकीय क्षेत्र होता है। ये मेरा, मैंने इसको चुंबकीय क्षेत्र के रूप में आपको मैग्नेटिक लाइन बना के दिखाई है। मैग्नेटिक लाइन क्या होती है, चुंबकीय रेखा होती है, ठीक है। तो फिर उसके बाद में पृथ्वी का भौगोलिक अक्ष है और हमारी पृथ्वी का जो अक्ष है, तो उसके बारे <clears throat> जो चुंब हमारा पृथ्वी का चुंबक है उनके बीच में, दोनों के बीच में कितना एंगल बनता है इसके बारे में डिस्कस की। फिर एंगल ऑफ डीप के बारे में हमने डिस्कस किया, ठीक है। तो ये चीज़ें हमने ध्यान करनी है, ठीक है। आज के लिए हमारा इतना ही, बाकी अगली क्लास में पढ़ेंगे जो भी होगा अगला टॉपिक, ठीक है। Best wishes, best of luck, जय हिंद, वंदे मातरम।